नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं Technical Sagar यूट्यूब चैनल। मेरा नाम अभिषेक सागर और आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं petrol के बारे में। जी हाँ, आप जानते होंगे कि हमारे देश में petrol के प्राइसेस बहुत ज़्यादा बढ़ते चले जा रहे हैं। जैसे जैसे दिन बीत रहे हैं petrol के प्राइसेस रॉकेट की तरह ऊपर जा रहे हैं। खैर, इसके बारे में मैं डिस्कशन नहीं करूंगा और मेरा जो आज का टॉपिक है वो petrol से रिलेटेड है। तो ये petrol के प्राइसेस क्यों बढ़ रहे हैं, पहले ये देख लेते हैं क्या होता है। जिससे हम petrol लेते हैं हमारे देश में, जहां से हम petrol लेते हैं, जो क्रूड ऑयल लेते हैं, कच्चा तेल लेते हैं, वो प्राइसेस इंक्रीज कर रहा है और हमारी जो सरकार है वो टैक्सेस को कम करना नहीं चाहती, जिसकी वजह से petrol के प्राइसेस बढ़ रहे हैं। ये मेरे आज का टॉपिक नहीं है, तो मैंने आपको बता दिया। दरअसल निन्यानवे रुपए से नाइन्टी नाइन रुपीज से ऊपर petrol जा ही नहीं सकता। क्यों नहीं जा सकता? जा ही नहीं सकता, मतलब जाएगा भी तो नुकसान होगा। दरअसल मैं आपको बता दूं कि जो मशीन है, जो petrol Pump की मशीनें होती है, petrol Pump है वहां, वहां पर कई सारे petrol Pump ऐसे हैं जहां पर petrol price को सिर्फ टू डिजिट में ही रिप्रेजेंट किया जा सकता है, यानी कि निन्यानवे रुपए में तीन डिजिट के लिए वहां पर फंक्शन है ही नहीं। मतलब अगर petrol सौ रुपये हो जाता है तो उसको सौ रुपए के रेट से उन मशीनों के द्वारा नहीं बेचा जा सकता। जी हां, नहीं बेचा जा सकता। तो ये तो प्रॉब्लम है। अब आप जानते होंगे कि petrol भी कई तरीके के आते हैं। जी हाँ, petrol भी कई तरीके के आते हैं। मुझे भी इसके बारे में ज्यादा पता नहीं था पहले। पावर, ऑक्टेन, स्पीड, ये जो कंपनीज होती हैं वो अलग-अलग नाम से अपने petrol को बेचती हैं। ये जो petrol होते हैं वो नॉर्मल petrol से बीस इक्कीस रुपए महंगे होते हैं और ये जो petrol होता है ये लग्जरी कार में या इंजन को ज्यादा अच्छा रखने के लिए लोग इस्तेमाल करते हैं, क्योंकि ये जो petrol होता है वो उसी तरीके से बनाया जाता है, रिफाइन करके या किसी भी तरह से उसको तैयार किया जाता है ताकि आपके इंजन की परफॉर्मेंस अच्छी रहे, आपका इंजन अच्छा रहे, तो वो बेटर petrol होता है। नॉर्मल petrol तो होता ही है, जो बेटर petrol होता है वो बीस रुपए महंगा होता है। अब बात तो ये रही। अब जैसे कि आप जानते हैं अस्सी रुपए से तो ऊपर petrol पहुंच ही चुका है और उसमें बीस रुपए और ऐड कर दिए जाएं पावर वाले, स्पीड वाले, बेटर अच्छे वाले, सुपीरियर वाला जो petrol आता है उसके लिए, तो इसका प्राइस बन जाता है सौ रुपए। और ऐसा ही किया गया एक petrol Pump में हमारे भारत में, और देखने को यह मिला कि सौ रुपए तेरह पैसे इसका प्राइस बन रहा था petrol का, जबकि जब उसने petrol डाला petrol Pump वाले ने तो उसका प्राइस सिर्फ तेरह पैसे पर लीटर ही दिखा रहा था, जो कि एक प्रॉब्लम है। तो उसमें फंक्शन है ही नहीं ऐसा इन पेट्रोल पंप्स में। इसीलिए मैंने कहा कि निन्यानवे रुपए से ऊपर petrol नहीं जाएगा। अब जा भी सकता है, कैसे जा सकता है, इस प्रॉब्लम का सोल्यूशन भी है। देखिए, अगर ऐसा किसी petrol Pump के साथ हो जाता है, और ये उन्हीं के साथ हो रहा है जिनकी मशीन्स काफी पुरानी है, तो हो जाता है, तो उन्हें एक स्पेशल इंजीनियर को बुलाना पड़ेगा जो कैलिब्रेट करेगा उनका मशीन को। अगर उसमें फीचर है तो कोशिश करेगा उसमें वैसे फीचर डालने की, या उसको ठीक करने की कोशिश करेगा, उसमें कुछ ऐड करेगा जिससे वो तीन डिजिट डिस्प्ले करना शुरू कर दे। ऐसा किया जा सकता है। आ, कुछ ऐसी मशीन्स चेंज करके, चिप को चेंज करके, या जो भी उसके अंदर मशीन है, ऐसा किया जा सकता है। बेसिकली ऐसा हो सकता है। बट उस petrol Pump को उस वक्त के लिए तो बंद करना पड़ेगा, जिससे काफ़ी प्रॉब्लम हो सकती है। मैं आपको बता दूं कि जो भी एडवांस्ड मशीन है जो कि बड़े-बड़े मेट्रो सिटीज़ में petrol Pump पे लगी होती है, उनमें तीन डिजिट तीन डिजिट चार डिजिट को भी दिखाने का ऑप्शन होता है, तो उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। और उसके जो रेट्स हैं वो एक सेंट्रल सर्वर से जुड़े होते हैं, वहाँ सर्वर से वो चेंज करते हैं, तो सारे petrol Pump में जो petrol के प्राइसेस हैं वो चेंज हो जाते हैं। जबकि जो लोग मैनुअल मशीन यूज करते हैं, पुरानी वाली जो है petrol Pump की मशीन, वहां पर वो लोगों को डेली मैनुअली petrol का प्राइस डालना पड़ता है, क्योंकि आप जानते हैं कि हमारे देश में petrol के प्राइसेस बहुत ज्यादा बढ़ रहे हैं, फ्लक्चुएट करते रहते हैं। तो ये प्रॉब्लम है। देखिए, ऐसी प्रॉब्लम सन 2000 में कंप्यूटर्स के साथ भी आई थी, जिसे Y2K बग या ईयर 2000 प्रॉब्लम भी कहा गया था। आप इसके बारे में शायद नहीं जानते होंगे, मैं आपको बता दूं। पहले कंप्यूटर्स में, कई कंप्यूटर में क्या होता था, जो डेट होती थी वो टू डिजिट के फॉर्म में लिखी हुई आती थी। अब जानते थे 95 सन 95, तो 1995 को क्या 95 लिख देते थे, 96, 97, 98, 99 साल तक तो ठीक है। अब जब साल 2000 आया तो क्या जीरो जीरो लिखेंगे? तो अगर जीरो जीरो लिखेंगे तो जो सन 1900 में था तो भी जीरो जीरो लिखेंगे और 2000 में भी जीरो जीरो लिखेंगे। तो अगर कोई ऐसा कंप्यूटर है जो किसी चीज के रिकॉर्ड रख रहा है, या उसमें 1900 की भी डेट है, ठीक है, 19, 1991, 1901 ऐसे करके जो, ठीक है, 19वीं से, तो अब से लेकर 2000 तक तो दोनों मैच कर जाएंगी, ठीक है, क्योंकि 1995 तो हम लिख सकते हैं, 96 लिख सकते हैं, 97, 98, 99, 2000 में तो जीरो जीरो लिखना पड़ेगा ना, क्योंकि लास्ट के दो डिजिट लिख रहे हैं, और वहीं 1900 में लिखेंगे तो वो भी जीरो जीरो लिखना पड़ेगा। तो दोनों ईयर मैच कर जाएंगे और कंप्यूटर इस एरर को बर्दाश्त नहीं कर पाएगा और वो क्रैश हो जाएगा। जी हाँ, ऐसी प्रॉब्लम भी आई थी, बाद में उसको फिर पैच किया गया, सॉल्यूशन निकाला गया। ये सॉल्यूशन, ऐसे ही सॉल्यूशन इस petrol की प्रॉब्लम का भी हो सकता है, लेकिन अगर सौ रुपये रेट हो गया petrol का तो ये परेशानी हमें देखने को मिलेगी। इसको सॉल्व किया जा सकता है, मैंने पर्सनली petrol Pump वालों से जाकर पूछा है, लेकिन प्रॉब्लम आएगी, प्रॉब्लम तो आएगी। तो मैंने आपको बता दिया कि ये क्या चक्कर चल रहा है, क्या Technical Problem petrol के साथ आ सकती है और क्यों सरकार शायद 99 से petrol को ऊपर ना ले जाए। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। अगर आप मेरे चैनल पर नए आ गए हैं तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि टेक्नोलॉजी की दुनिया में मैं कहां कहां तक जाता हूं। मैं मोबाइल फोन तो छोड़ ही दो, मोबाइल फोन में तो रहता ही हूं, मैं दुनिया भर की टेक्नोलॉजी के बारे में आपको बताता हूं जो कि इंडिया में ज्यादातर चैनल नहीं करते। अ, अगर आपको साइबर सिक्योरिटी में इंटरेस्ट है, एथिकल हैकिंग सीखना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन एक बार चेक कर लें, वहां पर मैंने एक कोर्स डाला हुआ है जो कि बच्चों को, जो बिगिनर्स हैं, उनको सिखा देगा कि आखिरकार एथिकल हैकिंग होती क्या है। मैं मिलता हूं आपसे अगली वीडियो में। थैंक यू सो मच। खुश रहिए, सीखते रहिए और छोटी-छोटी जगह के लिए गाड़ियों का इस्तेमाल मत कीजिए, पॉल्यूशन कम कीजिए। Good bye.
Wastelands through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.